लोकसभा चुनाव से पहले बिहार में bjp का कुनबा बिखरने की कगार पर है। NDA इस वक्त में टूटने की कगार पर पहुंच गया है और उसकी सबसे कमजोर कड़ी, एक वक्त में bjp की सबसे ताकतवर कड़ी हुआ करते थे चिराग पासवान, और चिराग पासवान को एक ऐसा ऑफर मिला है INDIA गठबंधन की तरफ से कि चिराग पासवान निकलने को है। अब कब निकल जाए, कब वो खबर आ जाए, कह नहीं सकते हैं, लेकिन बड़ा ऑफर मिला है INDIA गठबंधन की तरफ से। और जरा बैकग्राउंड को अगर आप समझेंगे, बिहार की मौजूदा राजनीति को अगर आप समझेंगे, तो चिराग पासवान क्यों अलग हो सकते हैं और चिराग पासवान के अलग होने में क्या फायदा और क्या नुकसान है, ये अगर आप विस्तार से समझेंगे, जो आगे जिसका मैं जिक्र करूंगा, तो बहुत हद तक आपके दिमाग में पिक्चर क्लियर हो जाएगी। बिहार की राजनीति को लेकर के पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि किस तरह से बिहार की राजनीति बदल रही है और उस बदलती हुई राजनीति को नरेंद्र मोदी, अमित शाह मिलकर भी नहीं बचा पा रहे हैं। नरेंद्र मोदी की लगातार रैलियां हो रही है बिहार के अंदर, दो रैलियों के अंदर nitishkumar आए लेकिन चिराग पासवान नहीं आए और ना ही चिराग पासवान की तरफ से कोई स्वागत में ट्वीट किया गया। लेकिन अब बड़ी खबर मैं आपको देने जा रहा हूं। बड़ी खबर यह है कि चिराग पासवान को INDIA गठबंधन की तरफ से 8 से 10 सीटों का ऑफर कर दिया गया है। 8 से 10 सीटें INDIA गठबंधन की तरफ से, rahul gandhi और tejashwiyadav की तरफ से 8 से 10 सीटें ऑफर कर दी गई है। ये बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूं। और वहीं पर, अ, NDA गठबंधन वो केवल और केवल जो है वो 5 सीटें देने के लिए तैयार है। आगे मैं विस्तार से आपको बताऊंगा कि एक एक सीट किस किस सीट पर जो है दावेदारी ठोकी जा रही है और कौन कौन सी सीट केवल bjp उनको देने के लिए तैयार है, कितनी सीटें देने के लिए तैयार है। और पेच केवल, अ, चिराग पासवान के नाम पर नहीं है। पेच जो है अगर आप बड़ी तस्वीर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा इस वक्त में NDA के अंदर जीतन राम मांझी, उनको जो है वो दिक्कत हो रही है। जीतन राम मांझी नाराज हैं। जीतन राम मांझी के बाद में उपेंद्र कुशवाहा, उनको सीटें प्रॉपर नहीं मिल रही हैं। nitishkumar के आ जाने के बाद उनकी तवज्जो खत्म हो गई है। ये भी एक बड़ा जो है वो bjp के लिए समस्या है। उपेंद्र कुशवाहा के बाद में तीसरे नेता हैं वो हैं मुकेश सहनी। तो तीन नेता तो दूसरी लाइन के हैं, इससे पहली वाली लाइन के जो नेता हैं वो चिराग पासवान और पशुपति पारस। ये पशुपति पारस और चिराग पासवान दोनों ऐसे नेता हैं। nitishkumar तो अपने आप में एक बड़ा जो है वो bjp के साथ में गठबंधन में चेहरा है ही, और nitishkumar को लेकर भी अभी सब कुछ साफ नहीं हुआ है, तस्वीर पूरी तरह से साफ नहीं हुई है। लेकिन ये जिस तरह से बिहार की राजनीति अभी इन चेहरों के इर्द गिर्द घूम रही है, ये जो दूसरी लाइन के नेता हैं, जिसमें आप modi और nitishkumar को आप छोड़ दीजिए, अगर nitishkumar वापसी आ गए तब फिर जो है वो इन नेताओं की, ये जो दूसरी लाइन के नेता जिसमें चिराग पासवान है, जिसमें जीतन राम मांझी है, उपेंद्र कुशवाहा है, मुकेश सहनी है, इनके दिन अच्छे आ जाएंगे फिर, और इनको bjp के अंदर अच्छी सीटें मिल जाएगी। लेकिन अब nitishkumar उस तरफ चले गए हैं तो इनको अच्छी सीटें नहीं मिल पा रही है, और लिहाजा अब ये लोग यहां से अब निकलने की तैयारी में हैं। मुकेश सहनी के बयान आप उठा करके देखिए, जब, जब nitishkumar को वापस लाया गया, आप जीतन राम मांझी के बयान उठा करके देखिए जब जित-, मुके-, nitishkumar को वापस लाया गया, तो ये सारे नेता एक तरह से जो सपने देख रहे थे, ख्वाब देख रहे थे कि nitishkumar तो अब लालू प्रसाद यादव के साथ रहेंगे, nitishkumar तो उधर ही रहेंगे और bjp की मजबूरी हो जाएगी, हमको सीटें देनी पड़ेगी। लेकिन अब bjp क्या वाकई कॉम्प्रोमाइज करेगी, bjp क्या वाकई इनको सीटें देने वाली है, ये बड़ा सवाल है। तो मैं आपको पहले जो है वो कुछ नतीजे दिखा देता हूं ताकि आप एक बार पुरानी तस्वीर देख करके नई तस्वीर को समझ पाए। पुरानी तस्वीर जो है वो देखेंगे हम, तो पुरानी तस्वीर पहले आप देखिए, 2019 का लोकसभा चुनाव का जो नतीजा था वो आप देखिए। bjp 17 सीटें जीत करके आई, सबसे ज्यादा सीटें bjp जीत के आई। 40 सीटें कुल हैं, 40 में से 39 सीटें NDA गठबंधन जीता और सिर्फ एक सीट वो congress के खाते में आई थी। तो bjp 17 सीट जीत करके आई और nitishkumar की पार्टी jdu पार्टी 16 सीट जीत करके आई और एलजेपी, उस वक्त में एलजेपी दो फाड़ नहीं हुई थी, एक ही एलजेपी थी और वो एलजेपी 6 सीट जीत करके आई। एक सीट congress पार्टी जीत करके आती है, rjd को कुछ नहीं मिलता है और लेफ्ट पार्टियों को भी कुछ नहीं मिला। तो ये बिहार की 2019 की तस्वीर है जिसमें एक तरफा नरेंद्र modi के नेतृत्व में NDA ने सुपड़ा साफ कर दिया था विपक्ष का। लेकिन अब इस इधर nitishkumar के आने के बाद में जो ये 16 सीटें हैं, ये 16 सीटें वो गिनी जा रही थी अब INDIA गठबंधन के अंदर, लेकिन nitishkumar फिर उस तरफ चले गए। तो nitishkumar के फिर उस तरफ जाने के बाद में अब ये जो पार्टियां हैं, एलजेपी है और जिनका मैं अभी जिक्र कर रहा हूं, उनको कितनी कितनी सीट bjp ऑफर कर रही है, ये भी आगे आपको दिखाऊंगा मैं। तो ये पार्टियां अब अनकंफर्टेबल हो गई है वहां पर, और खास करके चिराग पासवान, चिराग पासवान ही वो व्यक्ति हैं, वो नेता है जिसकी वजह से nitishkumar करीब करीब दो दर्जन सीट हार करके 45 सीटों के साथ में तीसरे नंबर पर आ गए। तो तीसरे नंबर पर जो है पार्टी आ गई और ये इसमें सिर्फ और सिर्फ जो है वो चिराग पासवान का हाथ है, क्योंकि चिराग पासवान ने उन उन जगह पर उम्मीदवार उतारे और मजबूत उम्मीदवार उतारे जहां पर वोट था जेडीयू का, nitishkumar का वोट था, और लगातार वो nitishkumar पर अटैकिंग मोड में रहे। तो ये 2019 की तस्वीर है। उसके बाद में 2020 का लोकसभा चुनाव जब हुआ तो वो तस्वीर भी देख लीजिए। इसमें 243 वाली इस विधानसभा के अंदर bjp को 74 सीट मिली, जेडीयू को 43 सीट मिली, एलजेपी को एक सीट मिली, congress को 19 सीटें मिली। rjd सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरी, 75 सीटें मिली, लेफ्ट को 12 सीट मिली और एमआईएम यानी ओवैसी की पार्टी को 5 सीटें मिली। बाद में चार सा-, चार विधायक इनके rjd के अंदर चले गए। तो ये स्थिति रही, ये स्थिति रही जहां पर bjp जो है वो, अ, और NDA, bjp और जेडीयू दोनों मिलाकर के जो है सरकार बना पाए, लेकिन फिर बाद में चाचा जो है वो भतीजे की तरफ आ गए और भतीजे की सरकार बना दी। फिर भतीजे से फिर चाचा जो है वो उस तरफ चले गए modi जी की तरफ और फिर उनकी सरकार बनवा दी। तो ये चाचा जो है वो सरकार इधर से उधर चलाते रहे। एक ही विधानसभा के अंदर इन्होंने दो बार तो शपथ ले ली है। अब हो सकता है कि ये खुद अगर पलट गए तो फिर तस्वीर और भयंकर तरीके से पलट जाएगी। लेकिन अभी देखिए बिहार NDA के अंदर जो संभावित सीटों का बंटवारा है उसकी स्थिति क्या है। यह स्थिति है कि bjp को 17 सीटें, bjp 17 सीट जो उनका भी विधायक है, 17 सांसद है 17 सीटों के ऊपर, तो 17 की 17 सीटें bjp अपने पास में रख सकती है। जेडीयू 14 सीटों पर लड़ सकती है, जेडीयू की 2 सीटें जो है वो कम की जा सकती है, 16 भी उनके सांसद हैं। चिराग पासवान और पशुपति पारस दोनों चाचा भतीजे को, यहां पर भी चाचा भतीजे की लड़ाई है, पार्टी टूट गई, तो चाचा भतीजे को 6 सीट कुल दी जाएंगी, जिसमें किसको कितनी सीट मिलेंगी इस पर स्थिति अभी साफ नहीं है। उपेंद्र कुशवाहा 4 सीट मांग रहे हैं, सिर्फ एक सीट की बात हो रही है। जीतन राम मांझी 2 सीट मांग रहे हैं, सिर्फ एक सीट मिल रही है। मुकेश सहनी उनको भी 2 सीट मांग रहे हैं और सिर्फ एक सीट उनको मिली है। तो ये जो नीचे की जो लाइन है bjp के अंदर, यही मुसीबत है कि 6 सीट चिराग पासवान को दी जा रही है, लेकिन चिराग पासवान कह रहे हैं कि मुझसे वादा किया गया था 7 सीटों का, 7 सीटों का वादा किया गया था, 6 अकेले और एक राज्यसभा की सीट, 6 अकेले लोकसभा के अंदर और एक राज्यसभा की सीट, और यहां पर आप कुल 6 सीट दे रहे हैं और उसमें भी कह रहे हैं कि चाचा के साथ में बांट लीजिए, तो मेरे हिस्से में क्या आएगा? चाचा 4 सीट पर दावा ठोकेंगे, 3-3 सीट भी यहां पर नहीं आ रही है, तो 7 सीटों पर कहां पर जो है वो वादा किया गया था और अब हिस्से में 3 सीट भी नहीं है।
तो चिराग पासवान इसको लेकर के नाराज हैं। उपेंद्र कुशवाहा चार सीट पर दावा ठोक रहे थे। उपेंद्र कुशवाहा जब तक बहुत बड़े नेता थे, जब तक bjp को बहुत जरूरत थी उपेंद्र कुशवाहा की, जब तक nitishkumar की एंट्री नहीं हुई थी, लेकिन nitishkumar की एंट्री हो गई और उसके बाद में चिराग उपेंद्र कुशवाहा वो जो है वो एक तरह से बस मुखौटा भर है और रहे तो ठीक ना रहे तो ठीक, bjp ऐसा मान करके चल रही है और bjp सिर्फ एक सीट देने के लिए तैयार है। jitanrammanjhi सिर्फ एक सीट देने के लिए तैयार है, उनको भी, मुकेश सहनी भी। अब इसके उलट भी मैं आपको एक तस्वीर बताता हूं। यहां पर आप देखेंगे तो 6 प्लस में एक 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 एक, तीन सीटें यानी और, और 6 ये, यानी कुल मिलाकर के दोनों सहयोग, ये बाकी के जो सहयोगी हैं, दो पार्टियों को छोड़ करके बाकी के जो सहयोगी हैं उनको 9 सीट यहां पर संभावित उम्मीदवारों की लिस्ट में मैं आपको दिखा रहा हूं। लेकिन आप आश्चर्य मत करिए कि अगर nitishkumar को 10 या 12 सीटों पर ही लड़ा दिया जाए, nitishkumar से कहा जाए कि देखिए आप 10 सीटों पर 12 सीटों पर लड़िए, और 10-12 सीटों में भी यह भी अपने आप में एक बड़ा सवाल होगा कि कितने लोग वो bjp अपने उतारती है या कितने लोगों के जो है वो, वो nitishkumar के पार्टी के नेताओं को अपने सिंबल के ऊपर लड़वाती है, ताकि कल को अगर nitishkumar इधर उधर भागे भी तो हमारे सिंबल वाले सांसद कम से कम हमारे साथ में टिके रहेंगे। तो ये सवाल एक, और इसके बाद में जो है चिराग पासवान हो या jitanrammanjhi हो या मुकेश सहनी हो, उपेंद्र कुशवाहा हो, इनको भी ये कहा जा सकता है कि देखियो आप क्षेत्रीय पार्टियां हैं और बिहार के अंदर जो है वो आपका वजूद है, ठीक है, हमने आपको बिहार में एक सम्मान भी दिया, बिहार में हम आपको और कुछ सीटें दे देंगे आगे विधानसभा चुनाव के अंदर, क्योंकि विधानसभा चुनाव भी 2025 में होने ही है, तो तब तक आप लोग इंतजार कर लीजिए। नेशनल पार्टी इस वक्त में bjp सबसे बड़ी पार्टी है और bjp सबसे ज्यादा सीटों पर लड़ना चाहती है, इसलिए हो सकता है कि मुकेश सहनी और उपेंद्र कुशवाहा का नंबर भी ना लगे, सिर्फ और सिर्फ एक सीट जो है वो दे दी जाए jitanrammanjhi को, और 4-2 का रेशो या 3-3 का रेशो वो निकाल करके चिराग पासवान और पशुपति पारस के अंदर जो सीटें बांट दी जाए। तो हो सकता है कि यहां पर अभी जो संभावित सीटों की सीट आप देख रहे हैं जिसमें bjp 17 पर आपको दिखाई दे रही है, मैं ये कह रहा हूं कि यह भी हो सकता है कि jdu को 12 सीटें या 10 सीटें दी जाएं और उसके साथ-साथ बाकी की जो पार्टियां बची हैं उनको 9 की जगह सिर्फ 7 सीट दी, दी जाए, सिर्फ 7 सीट। तो 7 यहां पर, 2 सीटें यहां पर कम हो गई और 2 सीटें jdu की यहां पर कम हो गई, तो bjp हो सकता है कि 22 सीटों के ऊपर चुनाव लड़े। अभी 17 का आंकड़ा जो है वो खबरों में है, लेकिन मेरी समझ ये कह रही है कि bjp 22 सीटों तक जा सकती है, क्योंकि आप देखिए bjp ने 8 सीटें दी गई थी जयंत चौधरी को और bjp ने केवल 2 सीटें दी जयंत चौधरी को।
तो उसी से आप अंदाजा लगा लीजिए कि bjp इस बार कितनी कंजूसी बरत रही है और bjp फिर एक माहौल बना रही है कि देखिए जीत हम रहे हैं, आप एक सीट लोगे तो एक सीट पर भी जीत जाओगे और उधर जाकर के अगर INDIA गठबंधन में अगर जाओगे, INDIA गठबंधन में जाकर के आपने 10 सीटें भी ली तो उसका भी कोई फायदा नहीं है। यहां पर अगर 4 सीट भी मिलेगी, 2 सीट भी मिलेगी तो वो आप जीत जाओगे। तो मतलब एक तरह से प्रेशर politics जो है वो केवल केवल लोगों के साथ में या लोगों के ऊपर माहौल बना करके नहीं की जा रही है, बल्कि जो सहयोगी पार्टियां हैं उनका भी पूरी तरह से तेल निचोड़ा जा रहा है। तो ये bjp की इस वक्त में नीति रणनीति जो है वो दिखाई दे रही है और bjp जो है वो इस वक्त में जो है वो तैयारी कर रही है कि किसी न किसी तरीके से अपने सहयोगी पार्टियों को कम से कम सीट दी जाए। और इसके बाद में जो है मैं आपको एक और बड़ी खबर ये भी देने वाला हूं कि चिराग पासवान, चिराग पासवान जिनको लेकर के बहुत अटकलें थी, चिराग पासवान जिनको लेकर के मोदी जी का हनुमान और तमाम बातें बताई गई, लेकिन चिराग पासवान ने हमेशा घूट पिया और चिराग पासवान जो है वो घूट पी करके शांत रहे, सब्र का घूट पी करके शांत रहे, अपमान का घूट पी करके शांत रहे। उनके पिताजी की मूर्ति उन्होंने बंगले पर लगवा दी थी दिल्ली के अंदर, लेकिन उसको उतार करके सड़क पर बैठा दिया चिराग पासवान को। तो फिर ये सारी चीजें देखें तो चिराग पासवान के लिए बहुत आसान स्थिति है कि चिराग पासवान INDIA गठबंधन के अंदर चले जाएं और चिराग पासवान जो है वो tejashwiyadav के साथ में वहां पर जोड़ी बनाए। लेकिन इतना आसान नहीं है। इतना आसान इसलिए नहीं है क्योंकि चिराग पासवान का जो पासवान वोटर है वो पासवान वोटर bjp के साथ में ज्यादा कंफर्टेबल रहता है, ये अक्सर कहा जाता है। चिराग पासवान का जो वोटर है वो bjp के साथ जाने में ज्यादा सहज है और अगर चिराग पासवान उधर चले गए तो चिराग पासवान को इस बात का भी डर है कि फिर कहीं चाचा की लॉटरी ना खुल जाए। अब चाचा और भतीजा दोनों एक साथ तो INDIA गठबंधन में जाएंगे नहीं, चाचा की लॉटरी ना खुल जाए और चाचा को अकेले 6 सीट नहीं दे दे bjp, और फिर चाचा जो है वो 6 सीट जीत जाए और कभी मेरे साथ ऐसा हो कि पासवान वोटर जो मेरा कोर वोटर है वही साथ में नहीं आए और हो सकता है कि मेरे को 1 या 2 सीट पर या हो सकता है कि 0 पर भी मैं सिमट जाऊं। तो चिराग पासवान के लिए उधर कुआं इधर खाई वाली स्थिति है। इधर आते हैं तो उनको डर लगता है कि वोटर साथ आएगा या नहीं आएगा, और उधर जाते हैं तो उधर रहने में दिक्कत यह है कि सीट ही नहीं मिल रही है जितनी सीट वो चाह रहे हैं। वरना चिराग पासवान यही कोशिश करते थे कि 5-6 सीटें मिलेंगी, 5-6 सीटों पर अपने सांसद जिताएंगे और उसके बाद में दिल्ली में आराम से बंगले में बैठेंगे। लेकिन अब स्थिति उस तरह से नहीं है। चिराग पासवान के सामने भी मुसीबत इस वक्त में दूसरी खड़ी हो गई है।
इसके बाद में आप देखेंगे, एक पुराना उदाहरण मैं आपको देता हूं, 2000 जो है वो 9 का चुनाव देखिए, 2009 का लोकसभा चुनाव, और 2009 के लोकसभा चुनाव में क्या हुआ था चिराग पासवान के साथ में और उनके पिता के साथ में। उस वक्त में लालू प्रसाद यादव के साथ में चिराग पासवान के पिता ने जो है वो समझौता कर लिया था, रामविलास पासवान ने, और रामविलास पासवान और लालू प्रसाद यादव एक साथ आ गए थे। लेकिन तब आडवाणी को जिताने के लिए 2004 के अंदर 32 सीटें दे दी थी। तो ये जो है वो इस वक्त में स्थिति है बिहार की, अगर आप समझेंगे उस वक्त की स्थिति और आज की स्थिति दोनों कंपैरिजन करेंगे तो आपके सामने एक बड़ी तस्वीर अपने आप से उभर करके सामने आती है, जो ये बताती है कि चिराग पासवान कहां पर जो है वो अटक रहे हैं, वरना अभी तक कब के निकल चुके होते चिराग पासवान। चिराग पासवान ने दो बार नरेंद्र मोदी आ चुके हैं, उनका स्वागत नहीं कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें हैं और ये सारी बातें जो है वो ये बताने के लिए काफी हैं कि bjp बहुत जो है वो यहाँ पर कोशिशें जरूर कर रही है सबको मनाने की, सबको अपने खांचे में लेने की, लेकिन bjp के सामने मुसीबत जो है वो बिहार में भी है, bjp के सामने मुसीबत महाराष्ट्र की भी है। और मुझे लगता है कि ये दोनों स्टेट ऐसे स्टेट हैं, दोनों ऐसे राज्य हैं जहां पर बहुत बाद में उम्मीदवारों की घोषणा की जाएगी, चाहे वो बिहार हो चाहे वो महाराष्ट्र हो। और देखिए bjp ने लड्डू जरूर बंटवा दिए एक सौ पचानवे सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार करके, लेकिन अब bjp के लिए आगे की राह आसान नहीं है। आगे की राह इसलिए आसान नहीं है, हरियाणा में अगर दसों की दसों सीटों पर उम्मीदवार उतारते हैं तो हरियाणा में जो सहयोगी पार्टी है, जो सरकार में है, वो भी दस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार सकती है। और फिर उसके बाद सरकार चलेगी नहीं चलेगी इसका भी नहीं कहा जा सकता। और उसी दौरान हरियाणा के अंदर भी विधानसभा चुनाव होने 2025 में। तो ये सारी चीजें हैं जो अपने आप में ये बताने के लिए काफी हैं कि किस तरह से पूरा समीकरण लगातार घूम रहा है। और इस साल के अंत में जब चुनाव होंगे हरियाणा में तो फिर क्या स्थिति होगी, ये अपने आप में सवाल है। और उसके बाद में आप जाएंगे तो महाराष्ट्र में अभी स्थिति ठीक नहीं है। महाराष्ट्र में bjp जो है वो आगे बढ़कर के सीट नहीं बांटना चाह रही, क्योंकि वहां पर एकनाथ शिंदे और अजीत पवार का पेच फंसा हुआ है, वो अपने आप में एक अलग विषय है, अलग डिबेट है। तो ये सारी स्टेट अब bjp के सामने ऐसे बच गए हैं जहां पर bjp खासी मुसीबत में है। तो देखना यही है कि चिराग पासवान कब तक जो है हनुमान बनकर के उधर ही बैठे रहते हैं और कब जो है वो चिराग पासवान उधर से टाटा बाय बाय करके लंका इस बार लगाने की उन्हीं की, और इस बार जो है वो पाला बदल करके इस तरफ आ जाते हैं। तो ये बड़ा सवाल है। बहरहाल आप बताइए कि बिहार की राजनीति को देखें, बिहार के समीकरणों को देखें तो आपको क्या लगता है, चिराग पासवान वो पलटी मारेंगे वो भी इस बार, और चिराग पासवान tejashwiyadav के साथ पाएंगे? आठ से दस सीटों का ऑफर जो तेजस्वी की तरफ से किया गया है, क्या उसको अपनाएंगे? बड़ा सवाल ये है। शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए, और आप क्या सोचते हैं, आपका अनुमान क्या है, वो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।